अस्सलाम दोस्तों, मेरा नाम Syed Aun है, आप मेरे डिजिटल चैनल्स देख रहे हैं। हाजिर हूँ आपके सामने ट्रेडिंग कोर्स सीरीज़ की एक नई वीडियो के साथ कि जिसमें हम डिस्कस करेंगे range bound markets. Range bound markets at times बड़ी ज़बरदस्त लुक्रेटिव मूव्स आपको दे जाती हैं। डिफरेंट मार्केट्स के अंदर बड़े ज़बरदस्त पैसे बनते हैं इस मार्केट कंडीशन के अंदर। तो प्राइमरीली दो मार्केट कंडीशंस हैं, जिनमें से पहली मार्केट कंडीशन ट्रेंडिंग मार्केट्स के ऊपर मैंने रिसेंट वीडियो में डिटेल में आपको बताया है कि ट्रेंडिंग मार्केट्स आपने किस तरह से प्राइस चार्ट्स के ऊपर टेक्निकली आइडेंटिफाई करनी है। और आज की इस क्लास में थोड़ी देर में स्क्रीन शेयर करके हम बात करेंगे कि Range Bound Markets होती क्या है, सप्लाई एंड डिमांड के पर्सपेक्टिव से इसका क्या मतलब है और प्राइस चार्ट के ऊपर टेक्निकली आपने Range Bound Markets को आइडेंटिफाई कैसे करना है। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है और जैसे मैं आपको अक्सर इन वीडियोज़ में बोलता हूँ कि ये जो यूट्यूब चैनल के ऊपर एक प्लेलिस्ट है ट्रेडिंग कोर्स के नाम से, कि जिस प्लेलिस्ट के अंदर ये सारे लेक्चर्स और ये सारी क्लासेस अपलोड की जा रही हैं, इस प्लेलिस्ट का फ़ायदा आपको तब होगा कि जब आप सीक्वेंस वाइज इन सारी वीडियोस को देखेंगे। Because अगर पहली वीडियो ए है तो दूसरी वीडियो बी है, तीसरी वीडियो सी है, चौथी वीडियो डी है। सो इट्स इंपॉर्टेंट कि आप एक सीक्वेंस के साथ चलें और by the end of it जब तक आप ये सारी वीडियोज़ देख लेंगे इस बिगिनर लेवल ट्रेडिंग कोर्स की, तो आपको काफ़ी हद तक ट्रेडिंग मार्केट्स का आइडिया हो जाएगा, बेसिक्स आपके क्लियर हो जाएंगे। और उसके बाद फिर प्रोफेशनल लेवल पर जाने के लिए आपका अगला स्टेप ये होगा कि आप खुद को मेरे प्राइवेट ट्रेडिंग और लर्निंग ग्रुप में एज ए मेंबर एनरोल करके मेरे एडवांस कोर्स को एक्सेस करें, एडवांस कोर्स करें और फिर आपकी रियल टाइम ट्रेडिंग जो है वो भी उसको भी स्टार्ट करें। विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम चलें आए प्राइस चार्ट्स के ऊपर चलते हैं, वहाँ जाके Range Bound Markets को आज हम सीखेंगे। और एंड पे आज का कंटेंट यूजफुल लॉजिकल लगे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक कीजिएगा। चलें जी, Range Bound Market क्या है? एक ऐसी मार्केट कंडीशन के जहाँ पे प्राइस एक बैंड में ट्रैप्ड हो, एक एरिया में ट्रैप्ड हो कि जिस बैंड, जिस एरिया की अपर एक्सट्रीम रेजिस्टेंस होगी और जिसकी लोअर एक्सट्रीम सपोर्ट होगी। सो आप देख रहे हैं कि प्राइस सपोर्ट से जाती है रेजिस्टेंस पे और यहाँ से बाउंस करती है डाउन सपोर्ट की तरफ और यहाँ से अपसाइड पे रेजिस्टेंस की तरफ, यहाँ से डाउन साइड पे सपोर्ट की तरफ, यहाँ से अपसाइड पे रेजिस्टेंस की तरफ। So basically range bound market एक ऐसी मार्केट जो कि एक हॉरिजॉन्टल स्टैटिक्स रेजिस्टेंस लेवल और सपोर्ट लेवल के अंदर ट्रैप्ड है और सपोर्ट से सपोर्ट एरिया से एक प्राइसेस को सपोर्ट मिलती है और रेजिस्टेंस तक जाती हैं, रेजिस्टेंस एरिया से मार्केट को रेजिस्टेंस मिलती है और डाउन साइड पे सपोर्ट की तरफ एक रैली स्टार्ट होती है। तो बेसिकली ये Range Bound Market है। अब Range Bound Markets की दो टाइप्स होती हैं, एक बड़ी रेंजेस होती हैं, ब्रॉडर कंसोलिडेटिंग रेंजेस होती हैं, एक शॉर्ट टर्म यू नो बड़ी छोटी टाइट कंसोलिडेशन रेंजेस होती हैं। टाइट कंसोलिडेशन रेंजेस जो हैं वो ट्रेडेबल नहीं होती हैं एट टाइम्स, बड़ी कंसोलिडेशन रेंजेस जो होती हैं वो ट्रेडेबल होती हैं और थोड़ी देर में इसके ऊपर भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन ये बताने से पहले आपको सप्लाई एंड डिमांड के पर्सपेक्टिव से मैं बताऊँ। देखो ट्रेंडिंग मार्केट आपको मैंने लास्ट क्लास में बताया था कि बुलिश ट्रेंड क्या होता है। बुलिश ट्रेंड वो मार्केट होती है कि जहाँ पे डिमांड अग्रेसिव है। ऑब्वियसली किसी भी एसेट की डिमांड अग्रेसिव होने की, किसी भी एसेट की एक्सेसिव बाइंग होने की वजह से उसकी डिमांड अग्रेसिव होगी, जिसकी वजह से कीमतें ऊपर जाएंगी, तो वो बुलिश मार्केट है, बुलिश ट्रेंड है। बेरिश मार्केट वो होती है या बेरिश ट्रेंड वो होता है कि जहाँ पे सप्लाई अग्रेसिव हो, ठीक है, यानी कि यहाँ पे जो है वो ये जिस भी एसेट का प्राइस चार्ट जो ग्राफ मैंने ड्रॉ किया है उसमें उस एसेट की डिमांड नहीं है जिसकी वजह से सप्लाई पड़ी हुई है और यहाँ पे सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है और कीमतें यहाँ पे गिर रही हैं। तो ये अब बेरिश ट्रेंड में सप्लाई अग्रेसिव, बुलिश ट्रेंड में डिमांड अग्रेसिव। अगर एक ऐसी मार्केट है कि जहाँ पे सप्लाई और डिमांड बैलेंस्ड है, इक्विलिब्रियम में है, यानी किसी भी एसेट की जितनी डिमांड है उतनी सप्लाई है, तो फिर मार्केट एक ट्रैप में, मार्केट एक यू नो एक एक बैंड में वो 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 ट्रेड होगी, उसकी उसकी कीमतों में एक हमें एक बैलेंस नज़र आ रहा होगा। जैसे कोरोना के वक्त क्या था, कोविड के आने से पहले जो सैनिटाइज़र्स थे उनकी कीमतें कहीं पे डेटोल का सैनिटाइज़र पाकिस्तान की बात करूं तो ढाई सौ का बिकता था, कहीं पे दो सौ अस्सी का बिकता था। तो जितनी डिमांड थी उतनी सप्लाई थी, जिसके नतीजे में प्राइसेस जो हैं वो एक बैलेंस, एक इक्विलिब्रियम के अंदर ट्रेड हो रही थी। लेकिन कोविड के आने और उसके बाद कोरोना केसेस बढ़ने के बाद एकदम प्राइस सैनिटाइज़र की शूट इसलिए कर गई बिकॉज यू नो डिमांड बढ़ गई सैनिटाइज़र की, कि जिसके नतीजे में उसकी प्राइस अपसाइड के ऊपर निकल गई। और फिर कोरोना ख़त्म होने के बाद इसी तरीके से इतनी सप्लाई पड़ी थी, डिमांड ख़त्म हो गई, कीमतें नीचे गिरना स्टार्ट हो गई और बेरिश ट्रेंड मार्केट का स्टार्ट हो गया। तो Range Bound Market बेसिकली ये होता है। अब टेक्निकली यहाँ पे हम आइडेंटिफाई कर लें, बिटकॉइन मार्केट का प्राइस चार्ट अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं और आप देखें विद इन दिस बुलिश ट्रेंड यहाँ पे मार्केट ने एक रेंज बनाई हुई थी कि जिस रेंज के अंदर ये लोअर एक्सट्रीम थी कि जहाँ से मार्केट, ये हाई अपर एक्सट्रीम थी कि जहाँ से मार्केट नीचे आई, लोअर एक्सट्रीम मार्केट ऊपर गई, अपर एक्सट्रीम रेजिस्टेंस मार्केट नीचे आई, लोअर एक्सट्रीम सपोर्ट मार्केट फिर यहाँ से अपसाइड पे गई। और जब हमने ये क्लास रिकॉर्ड की नवंबर दो हज़ार तेईस में, मार्केट ने यहाँ पे अपसाइड के ऊपर वायलेंटली इस रेंज को ब्रेक करके इससे बाहर निकल गई। Ranges as a breakout market environment trade होता है, ब्रेकआउट ट्रेडिंग के लिए रेंजेस को इस्तेमाल किया जाता है। अब मैंने आपको लेकिन इससे पहले कहा था कि दो टाइप्स की रेंजेस होती हैं। एक रेंज वो होती है जो बड़ी रेंज है, एक छोटी रेंज है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जैसे ये देखें, ये ऑस्ट्रेलियन डॉलर का डेली प्राइस चार्ट आप देख रहे हैं और एज अ स्विंग ट्रेडर हम डेली प्राइस चार्ट पे काम कर रहे होते हैं, तो ये वाला आप प्राइस चार्ट देखें तो ये एक बड़ी रेंज आपको नजर आ रही है, ठीक है। यानी कि रेंज की अपर एक्सट्रीम रेजिस्टेंस और सपोर्ट में ठीक ठाक फासला है, इतना फासला है कि किसी एक एक्सट्रीम से अगर हम ट्रेड लें तो दूसरी एक्सट्रीम तक हमारे ठीक ठाक पैसे बने। मिसाल के तौर पर अब ये ऑस्ट्रेलियन डॉलर का प्राइस चार्ट अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं, यहाँ पे अगर हमने ट्रेड ली है और इस रेंज के नीचे अगर यहाँ पे हमने, जहाँ मैं क्रॉस लगा रहा हूँ, यहाँ अगर हमने स्टॉप दिया है तो जितना फासला हमारी एंट्री और स्टॉप के दरमियान है, इससे तीन गुना फासला यहाँ तक है। यानी कि यहाँ पे अगर मैंने दस डॉलर्स का रिस्क दिया है तो बाय द टाइम मार्केट इस रेंज की अपर एक्सट्रीम जब पहुंचेगी मुझे कम से कम तीस चालीस डॉलर का मुनाफा होगा। इस तरह की रेंजेस होती हैं कि जिस रेंज की एक एक्सट्रीम से दूसरी एक्सट्रीम तक कीमतों के जाना, कीमतों का जाना रिस्क, रिस्क टू रिवॉर्ड के हिसाब से सेंस करे, उन रेंजेस को ट्रेड किया जा सकता है। वो रेंजेस जो बहुत टाइट होती हैं, यहाँ पे कोई टाइट कंसोलिडेशन रेंजेस हम देख लेते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे गोल्ड मार्केट में ये देखें, अब ये एक शॉर्ट टर्म कंसोलिडेशन रेंज है, लेकिन ये इतनी टाइट रेंज है कि इस रेंज की अपर एक्सट्रीम जो कि रेजिस्टेंस, लोअर एक्सट्रीम सपोर्ट, यहाँ पे अपर एक्सट्रीम से अगर आप सेल कर रहे हो, सेल भी कर रहे हो तो आपका रिस्क रिवॉर्ड के पर्सपेक्टिव से ये सेंस नहीं करेगा कि लोअर एक्सट्रीम पे जाके आप यहाँ पे एग्जिट करो तो आपने अगर दस डॉलर का रिस्क दिया तो बीस डॉलर आपको मिल जाए। तो रेंजेस जो बड़ी रेंजेस होती हैं ना, कि ऐसी रेंजेस के जहाँ पे ये अगर सपोर्ट रेजिस्टेंस है, ये सपोर्ट है, रेजिस्टेंस और सपोर्ट में इतना फासला है कि अगर सपोर्ट से बाय करो रेजिस्टेंस तक तो ठीक ठाक पैसे बने, एटलीस्ट तीन गुना या दो गुना जितना आपका स्टॉप डिस्टेंस है या जितना आपने रिस्क किया है उन रेंजेस को ट्रेड करने का फायदा है। तो ये दो टाइप्स हो गई। उसके अलावा तीसरी अब चीज़ क्या है कि रेंजेस को हमने ट्रेड कैसे करना है। देखो रेंजेस को ट्रेड करने के लिए हम देखते हैं कि ये रेंज बनी किस ट्रेंड के अंदर है, ये बुलिश ट्रेंड में है या बेरिश ट्रेंड में है। जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया कि ranges as a breakout trading signal या मार्केट एनवायरनमेंट ब्रेकआउट ट्रेडिंग के लिए इस्तेमाल होते हैं। इसका मतलब है कि हम रेंज के ब्रेकआउट को हमने ट्रेड करना होता है, लेकिन हम ये देखते हैं कि ये रेंज किस ट्रेंड में बनी है। अगर तो रेंज बुलिश ट्रेंड में बनी है तो हम इस रेंज की के बुलिश ब्रेकआउट को बाय स्टॉप के साथ ट्रेड करना चाहेंगे। अगर तो ये रेंज बेरिश ट्रेंड में बनी है तो हम रेंज के बेरिश ब्रेक डाउन को सेल स्टॉप के साथ ट्रेड करेंगे। तो ये मैंने आपको इसका आइडिया दे दिया। अब ऑब्वियसली समझें इस चीज़ को कि ये जो अपने यूट्यूब चैनल पे मैंने प्लेलिस्ट अपनी स्क्रीन पे आप देखेंगे अभी थोड़ी देर में, ये जो प्लेलिस्ट मैंने बनाई है ना, इस प्लेलिस्ट ये तो मैंने अपने फॉलोअर्स को रिवॉर्ड करने के लिए, बिकॉज आप लोगों का प्यार, आप लोगों की मोहब्बत, आप लोग मुझे रेगुलरली फॉलो करते हैं, तो बिगिनर लेवल के ऊपर मैं ये कॉन्सेप्ट्स आपको समझाऊँ, सिखाऊँ, आपको, आपको यू नो एक आपको एक चांस मिले ये देखने का कि क्या ये काम आप सीख भी सकते हो प्रोफेशनल लेवल पे या नहीं सीख सकते। तो ये मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। लेकिन ये वो सब्जेक्ट्स हैं जिन पे घंटों के लेक्चर्स मैंने अपने प्राइवेट ट्रेडिंग और लर्निंग ग्रुप में रिकॉर्ड करवा के रखे हैं। आप अपनी स्क्रीन पे मेरा डिस्कॉर्ड ग्रुप देख रहे हैं जहाँ पे आपको एडवांस कोर्स की एक्सेस दी जाएगी, जहाँ पे डेली बेसिस के ऊपर डिफरेंट मार्केट्स में सिग्नल्स मिलते हैं, फॉरेक्स स्टॉक्स, क्रिप्टो कमोडिटीज़, उनकी आपके पास एक्सेस होगी। लाइव स्ट्रीम्स डेली बेसिस पे होती हैं जिनका हिस्सा बन के रेगुलर मार्केट वीडियो अपडेट आप हासिल कर सकते हो और हर मार्केट का डेडिकेटेड चैनल है। ग्रुप ज्वाइन करने के लिए आपने मेरी Official Website Syed Aun dot com पर जाके ट्रेडिंग कोड्स एंड सिग्नल्स की टैब पे क्लिक करके इस पेज की इन्फॉर्मेशन को आप फॉलो करेंगे तो इसमें सारा ग्रुप ज्वाइनिंग प्रोसेस लिखा हुआ है और ये वीडियो भी एक यहाँ पे पोस्टेड है जिसमें स्क्रीन शेयर करके मैं आपको बता रहा हूँ कि आप मेरा प्राइवेट ट्रेडिंग और लर्निंग ग्रुप किस तरीके से ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ हमारे प्रेफर्ड ब्रोकर का जो रेफरल लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसे इस्तेमाल करके आप हमारे प्रेफर्ड ब्रोकर के टर्मिनल पे अपना short term trading account open करके एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे अकाउंट ओपन कर सकते हैं जहां पे आपको ना सिर्फ क्रिप्टो मार्केट्स बल्कि फॉरेक्स स्टॉक्स, commodity मार्केट्स और इंडिविजुअल स्टॉक्स में भी ट्रेड करने की एक्सेस दी जाएगी। आज के कंटेंट ने आपके वक्त में वैल्यू ऐड की हो, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कीजिएगा। अपना ख्याल रखें, मुझे इजाज़त दें, अल्लाह हाफ़िज़।